Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके। सो आज की कहानी जो मुझे सुनानी आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की जबानी बच्चों। और आज हम अपने biotechnology प्रोसेसिंग का सेकेंड लास्ट लेक्चर अटेंड करने के लिए आए हैं और इस लेक्चर में आपको ज़्यादा कुछ नहीं सीखना है, ये बहुत ही आसान easy busy easy going lecture है, आराम से बैठ के सुनो। और ये प्रोसीजर जो है, क्योंकि हमने प्रोसेसिंग अच्छे से सीख ली है, तो जब इस लेक्चर को आप पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि ये एकदम मक्खन मलाई है, कोई टेंशन नहीं होगी। पर उससे पहले अगर आप आईआईटी या नीट क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आप हमारी वेल क्वालिफाइड टीम को फॉलो कर सकते हैं, ये बहुत ही बेहतरीन है और ये आपको आपके पाथवे अचीव करने में डेफिनेटली मदद करेगी। तो आज का लेक्चर बिना डिले के शुरू करते हैं। आज हमको पढ़ना है bioreactors के बारे में और downstream processing के बारे में। अब ये वर्ड जो है ये सुनने में थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा, अब ये downstream processing क्या होती है, बहुत आसान होती है। एक बार बायोरिएक्टर समझ लोगे तुम लोग तो downstream processing समझने में बिल्कुल भी डिफिकल्टी नहीं होगी, बहुत आसान है, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि हमने लास्ट क्लास में करके क्या रखा, रखा हुआ है, अपने पास मटेरियल क्या क्या है, ठीक है। देखो भैया ऐसा है कि अपन लोगों ने ये चीज बना के रखी है, ये क्या है, ये कोई है होस्ट सेल, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ये है अपनी होस्ट सेल, ठीक है। होस्ट सेल कोई भी हो सकती है, ओके, जिसका आप इस्तेमाल कर रहे हैं। और इसके अंदर बेटा जी क्या भरा हुआ है, इसके अंदर जो है ये अपना जो है डिजायर जीन भरा हुआ है, क्लियर। अब ये है मेरे पास एक डिजायर जीन, इस डिजायर जीन को क्या बनाना है, प्रोटीन बनाना है। बेसिकली हमारा जरूरत प्रोटीन बनाना है, ठीक है। अब लेबोरेटरी की बात कर रही हूं तो ठीक है, मैं इसको एक कोनिकल फ्लास्क में डाल लूं और इसको मल्टीप्लाई करवा लूं, कोई टेंशन कोई परेशानी नहीं है। पर अगर मुझे लार्ज स्केल प्रोडक्शन चाहिए है तो मुझे मुझे इसे कहाँ ले जाना पड़ेगा बेटा, इसे हमें ले जाना पड़ेगा इंडस्ट्रीज में। कहाँ ले जाना पड़ेगा, इंडस्ट्रीज में। और इंडस्ट्रीज में अगर मुझे डिजायर जीन की मल्टीपल कॉपीज चाहिए हैं, अगर मुझे डिजायर जीन की मल्टीपल कॉपीज चाहिए तो मुझे इन मल्टीपल कॉपीज को बनाने के लिए मुझे जाना पड़ेगा इंडस्ट्रीज में, ठीक है। मतलब आप ये सोचो कि लैब में आप कितनी भी मल्टीपल कॉपीज बना लो पर इतनी नहीं बना पाते हो जिससे हम अपना डिजायर प्रोटीन बना सकें और पूरे विश्व में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकें। तो बेसिकली हमें जाना पड़ेगा इंडस्ट्रीज में, और मल्टीपल कॉपीज बनाने के लिए जब हम इंडस्ट्रीज में जाते हैं तो usually we use the bioreactors. हम क्या यूज करते हैं, bioreactors का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है, हम किसका इस्तेमाल करते हैं, bioreactors का इस्तेमाल करते हैं। तो आज की क्लास में हमको यही सीखना है। देखो बेसिकली ये जीन को क्या बनाना है, इस जीन को बनाना है प्रोटीन, ठीक है। अब प्रोटीन ये सेल के अंदर भी बन सकता है और यही प्रोटीन सेल के बाहर भी बन सकता है। पर अगर आपके पास एक ही डिजायर जीन है तो आपके पास कितना प्रोटीन बनेगा, कुछ थोड़ा बहुत नैनोग्राम में। तो हमने क्या करना है कि हमें ये प्रोटीन बहुत सारा चाहिए। सपोज that हम इंसुलिन बनाना चाहते हैं, तो अब इंसुलिन की जरूरत तो पूरे विश्व को है ना, है कि नहीं है कि तुम्हारे घर के बाजू में ही बस। तो अगर पूरे विश्व में है तो एक सेल के एक डिजायर जीन से, एक इंसुलिन वाले जीन से तो काम बनेगा नहीं। तो इस डिजायर जीन की we need a We need multiple copies, और मल्टीपल कॉपीज हम पीसीआर से नहीं बनाते क्योंकि आपको पता है कि वो इतना ऑथेंटिक मेथड नहीं होता। नेक्स्ट क्लास में पीसीआर हम पढ़ेंगे तो टेंशन नहीं लेना, बताऊंगी उस पर। अब इसको जब हम इंडस्ट्रीज में ले जाएंगे तो हम इस्तेमाल करेंगे bioreactors का। यूजुअली हम लैब में किसका इस्तेमाल करते हैं बेटा जी? हम इस्तेमाल करते हैं कोनिकल फ्लास्क का, पर हम इसमें इस्तेमाल करेंगे bioreactors का। चलिए बनाते हैं बायोरिएक्टर। देखो मस्त चीज है बायोरिएक्टर, मतलब इंडस्ट्री का इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन इतना ज्यादा हो चुका है कि लोग कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी मतलब कुछ भी, ठीक है। सो बेसिकली ये हुआ, ओके। अब देखो बायोरिएक्टर का जो ये बेस है ना, ये कैसा भी हो सकता है, क्लियर है। ये फ्लैट भी हो सकता है, ये ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि आगे लेक्चर में जब हम पढ़ेंगे तो मैं आपको बायोरिएक्टर के टाइप्स भी बताऊंगी कि कैसे होता है, ठीक। अब हमने करना क्या है, सबसे पहले इस बायोरिएक्टर में आपको भर देना है न्यूट्रिएंट, ठीक है। इस बायोरिएक्टर में आपने भरना क्या है, न्यूट्रिएंट, ठीक है। ध्यान समझते जाइएगा, आसान प्रोसीजर है, बिल्कुल भी टफ नहीं लगेगा, बिल्कुल मक्खन मलाई जैसा लगेगा, ठीक है। देखते हैं तो इसमें, इस बायोरिएक्टर में बेटा हमने भरा क्या है, इसमें भर दिए न्यूट्रिएंट्स। कौन से न्यूट्रिएंट मैम? दाल चावल? ना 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 ना, इसमें वो न्यूट्रिएंट भरिए जो बैक्टीरिया के लिए बहुत जरूरी होते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है इसमें, उसके बाद हमने इसमें डालना है अपना बैक्टीरिया, ठीक है। इसमें क्या डालने हैं, अपने बैक्टीरिया डाल लो, कोई टेंशन नहीं, बैक्टीरिया डाल लो, बैक्टीरिया डाल लो। अब होगा ये कि ये बैक्टीरिया इन न्यूट्रिएंट्स को यूटिलाइज करके मल्टीप्लाई करेगा, ठीक है, करेगा कि नहीं करेगा। और साथ ही साथ इन बैक्टीरिया को कंटिन्यूअसली सप्लाई चाहिए ऑक्सीजन की, समझ रहे हो ना बात को, बिना ऑक्सीजन के काम नहीं बनेगा, तो इन बैक्टीरिया को सप्लाई चाहिए ऑक्सीजन की, क्लियर है, समझ में आई बात। साथ ही साथ इसमें ना आपको एक रॉड भी डालनी पड़ेगी, ठीक है। क्या डालनी पड़ेगी बच्चों, इसमें आपको एक रॉड भी डालनी पड़ेगी, क्योंकि ये रॉड जो है ये कंटिन्यूअसली काम क्या करेगी, ये कंटिन्यूअसली इसको स्टिर करेगी। देखो क्या हुआ, हमने न्यूट्रिएंट डाला, ठीक है, न्यूट्रिएंट डालने के बाद उसमें बैक्टीरिया डाला। अब बैक्टीरिया कौन सा डाला है यार, इसमें डाला है आपने रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया। कौन सा बैक्टीरिया डाला है बेटा जी, इसमें हमने रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया डाला है, एक ऐसा बैक्टीरिया जिसके पास डिजायर जीन पड़ा हुआ है। मेरे पास अभी पांच बैक्टीरिया थे, मैं चाहती हूँ कि इसे पांच बिलियन बैक्टीरिया बने, पांच बिलियन डिजायर जीन बने, पांच बिलियन डिजायर जीन से प्रोटीन बने, तो मैं क्या करूं, तो मैं कुछ नहीं कर रही हूं, पांच को आप न्यूट्रिएंट में डालो, बैक्टीरिया सोचेगा हा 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 मैं कितने अच्छे एनवायरनमेंट में आ गया हूं, और वो वहां पर डिवाइड होना शुरू करेगा। क्लियर है? वो बैक्टीरिया क्या यूज करेगा, जो न्यूट्रिएंट में बैठा हुआ है ना, उसको इसीलिए न्यूट्रिएंट दिया अपन ने, वो जैसे उसको यूटिलाइज करेगा वो डिवाइड होना शुरू होगा। क्लियर है? और फिर जब मल्टीपल कॉपीज बनेंगी तो मैंने आपको बताया कि आप दो तरीके से प्रोटीन बना सकते हो, या तो वो बैक्टीरिया अपने सेल के अंदर ही उस जीन से प्रोटीन बनाएगा, या तो सेल के बाहर प्रोटीन बनाएगा। दोनों तरीके से हम जो है यूटिलाइज कर सकते हैं, प्रोटीन हम बाहर निकाल सकते हैं, ये वाला प्रोटीन भी हम प्यूरिफाई कर सकते हैं और ये वाला प्रोटीन भी हम प्यूरिफाई कर, प्यूरिफाई कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है।
नाउ अब आपको मैं बताने वाली, ये समझ में आया कौन कौन से टाइप के बायोरिएक्टर होते हैं, ये हम पढ़ेंगे अभी, टेंशन नहीं लेना है। पर जब इस बैक्टीरिया, इस बायोरिएक्टर में हमने बेटा जी बैक्टीरिया डाला, ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं, जब हमने इस बायोरिएक्टर में क्या डाला, बैक्टीरिया डाला, तो बैक्टीरिया का रेट ऑफ जो है रेप्लिकेशन कैसा होगा, ग्रोथ रेट क्या होगा, पहले वो डिसाइड करते हैं। उससे पहले थोड़े स्लाइड्स देख लो। स्लाइड्स क्या बोलती है, देखो इस तरीके से फर्मेंटेशन जो है, फर्मेंटर होते हैं, छोटे छोटे चैम्बर हैं, पर बायोरिएक्टर बहुत बड़े बड़े होते हैं, ठीक है। ओके चलो चलो चलो, ये तो ओके, उसके पहले हमको क्या करना पड़ेगा, देखो सबसे पहले अगर हम बात कर रहे हैं तो देखो बच्चों, selecting the right micro organism और द बायोलॉजिकल सिस्टम, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है, हमको पूरा, अगर मैं बोलूं कि मुझे बायोरिएक्टर में अपना लार्ज स्केल प्रोडक्शन के लिए स्टार्ट कैसे करना पड़ेगा, तो वही अपन को सीधी बात है, एक होस्ट चुनो, एक डीएनए चुनो, डीएनए को काटो, होस्ट को काटो, डीएनए को जोड़ो, ठीक है। तो पहले स्क्रीनिंग करो, सबसे पहले अच्छा सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म ढूंढो जिसपे हम ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। उसके बाद माइक्रो ऑर्गेनिज्म ढूंढो, ठीक है, जिस पर हम ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, और साथ ही साथ अच्छा सा एक प्लाज्मिड ढूंढो। फिर दोनों को क्या करो, जेनेटिक इंजीनियरिंग करो, फिर जेनेटिक इंजीनियरिंग करके उसके होस्ट में डालो, उसे मॉडिफाई करो। यही तो बोल रहा है, पहले स्क्रीन करो, देखो कि तुम्हें किस डिजायर जीन को ढूंढना है, किस डिजायर जीन के लिए प्रोटीन बनाना है। फिर आप ढूंढो कि, कि ये डिजायर जीन जो है इसको हम किस प्लाज्मिड में जाके घुसा सकता है, तो आपको पहले प्लाज्मिड ढूंढना पड़ेगा। फिर एक बार घुसा लिया, मतलब आप एक बार जेनेटिक इंजीनियरिंग कर लिए, आपने डिजायर जीन प्लाज्मिड में घुसा दिया, दोनों को जोड़ लिया, रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड बन गया। अब क्या ढूंढना पड़ेगा बेटा जी, अब हमें होस्ट ढूंढना पड़ेगा। और होस्ट सुटेबल होस्ट होना भी बड़ा जरूरी है, तो होस्ट बोलेगा भाड़ में जाओ, मैं तो, तू जा उधर, मेरे, मेरे अंदर तो आना ही मत तू। तो हमको एक सुटेबल होस्ट ढूंढना पड़ेगा। और उसके बाद अब हमने अपना डिजायर जीन होस्ट के अंदर घुसा दिया है। ये है पूरा स्क्रीनिंग का प्रोसेस जो हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया। अब आया स्केल करना है, पहले लेबोरेटरी में उसको ग्रो करके देखो, ठीक है, पहले उसका स्मॉल स्केल प्रोडक्शन करके देखो, स्केल अप कर रहे हैं ना, तो पहले स्मॉल स्केल प्रोडक्शन करके देखेंगे। पहले लेबोरेटरी में फ्लास्क में हम जो है रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया को ग्रो करके देखेंगे, क्लियर है। उसके बाद क्या करेंगे बच्चों जी, उसके बाद हम करेंगे उसका भाई छोटे छोटे, फिर थोड़ा सा बड़ा प्लांट सेटअप करेंगे, पायलट प्लांट, और उसके बाद हम आएंगे bioreactors में। कहां आएंगे? bioreactors में। बायोरिएक्टर क्या है? बायोरिएक्टर बड़े बड़े से चैम्बर्स हैं, क्लियर है बात। What are the bioreactor बच्चों जी? बायोरिएक्टर तो चैम्बर होते हैं। क्या होते हैं बेटा? चैम्बर होते हैं, जिसके अंदर क्या भरा हुआ होता है, जिसके अंदर न्यूट्रिएंट्स भरे हुए होते हैं, और उसके अंदर आपने अपना रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया डाल दिया है।
और आपको कंटिन्यूअसली ऑक्सीजन की सप्लाई भी देनी होगी, क्योंकि बैक्टीरिया को फर्मेंटेशन के लिए यहाँ पर बैक्टीरिया को जो है न्यूट्रिएंट यूटिलाइज करने के लिए बिना ऑक्सीजन के नहीं करेगा, ऑक्सीजन चाहिए यहाँ पर। क्लियर है, समझ में आ गई बात? अब ये कैसे होगा वो मैं आपको समझाती हूँ, पर उससे पहले मैं आपको बैक्टीरियल ग्रोथ के बारे में यहाँ पे समझाना चाहती हूँ। तो ये है आपका एक चैम्बर, यहाँ पर आपको कंटिन्यूअसली ऑक्सीजन देना है। यहाँ पर एक स्टिरर का भी इस्तेमाल करेंगे। किसका इस्तेमाल करेंगे बच्चों? यहाँ पर हम एक स्टिरर का इस्तेमाल करेंगे। स्टिरर क्या होता है? कोई भी चीज जो घुमाती है उसे कहते हैं स्टिरर। स्टिरर का इस्तेमाल करना है ताकि कंटिन्यूअसली ऑक्सीजन, बैक्टीरिया और न्यूट्रिएंट की मिक्सिंग होती रहे। क्लियर है? अब बेटा जब हमने बैक्टीरिया डाला था तो बैक्टीरिया का नंबर बहुत कम था, समझ रहे हो ना बात को? जब हमने उसमें बैक्टीरिया डाला था तो उसमें बैक्टीरिया का नंबर बहुत कम था, पर न्यूट्रिएंट का अमाउंट बड़ा सारा था, ठीक है। तो अब अगर मैं बात करूं कि न्यूट्रिएंट बहुत ज्यादा है और बैक्टीरिया बहुत कम है, तो बैक्टीरिया का रेप्लिकेशन कैसे होगा? सपोज that कि मेरे पास ये एक बैक्टीरिया है, ये एक सेकेंड में दो बैक्टीरिया में कन्वर्ट होता है, ठीक है, दो बैक्टीरिया में कन्वर्ट होता है, ठीक। तो पहले मिनट में हम मिनट से लेते हैं, फर्स्ट मिनट में एक से कितने बैक्टीरिया बने? दो। फिर मैंने बोला कि दूसरे मिनट में, ठीक है, दूसरे मिनट में इससे एक ब-, दो बने और इससे दो बने। ध्यान से समझते जाना, मजा आ जाएगा पढ़ के, ठीक है। तो अब मैं बोलूंगी कि दूसरे मिनट में मेरे पास कितने मिल गए? दूसरे मिनट में मेरे पास चार मिल गए, ठीक है, चार बैक्टीरिया। तीसरे मिनट में मेरे पास चार से कितने मिल जाएंगे? दो, दो चार, दो छह, दो आठ, आठ मिल जाएंगे। चौथे मिनट में कितने मिल जाएंगे? सोलह। पांचवें मिनट में कितने मिल जाएंगे? बत्तीस। छठवें मिनट में कितने मिल जाएंगे? सिक्सटी फोर। ठीक है, समझ रहे हो बात को, क्या बोल रही हूं मैं? तो आप ये समझना कि जब हमने बैक्टीरिया को बायोरिएक्टर में, फर्मेंटर में डाला, तब बैक्टीरिया का नंबर बहुत कम था, पर जैसे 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 टाइम बढ़ता गया वैसे वैसे उस बायोरिएक्टर के न्यूट्रिएंट को बैक्टीरिया यूटिलाइज करता गया और यूटिलाइज करने के बाद कंटिन्यूअसली अपना नंबर बढ़ाता गया। तो टाइम के साथ बैक्टीरिया का नंबर बढ़ता जाता है और न्यूट्रिएंट का अमाउंट कम होता जाता है। पर एक समय ऐसा आएगा, समझना, एक समय ऐसा आएगा बच्चों कि <clears throat> nutrient खत्म हो जाएगा, और अगर न्यूट्रिएंट खत्म हो जाएगा तो ये बैक्टीरिया टॉक्सिन प्रोड्यूस कर, मतलब एक तो भूखे मर जाएंगे, और साथ ही साथ जब बैक्टीरिया का नंबर बहुत ज्यादा हो जाता है तो बैक्टीरिया स्टार्ट प्रोड्यूसिंग टॉक्सिन्स, और ये अपने ही टॉक्सिन से अपने आप को मार लेते हैं। इस तरीके से बैक्टीरिया का नंबर कम हो जाएगा और डिक्लाइन फेज पर आप आ जाएंगे। क्लियर है? तो अगर मैं बैक्टीरियल कल्चर की बात करूं, बायोरिएक्टर में आप किस तरीके से कल्चर डालते हैं, कल्चर समझते हो ना, कल्चर समझते हो? बैक्टीरियल कल्चर का मतलब जहां पर आप बैक्टीरिया उगा रहे हैं, ठीक है। So culture can be of two type, ठीक है, ओके।
चलिए अपन बात करते हैं कल्चर की। कल्चर दो प्रकार से हो सकता है। कल्चर मतलब उगाना, ठीक है। एक होता है बच्चों batch culture, ठीक है, एक होता है batch culture. ध्यान से समझना, दोनों में बहुत अच्छा डिफरेंस है and you will learn it very fast and very मतलब डिफरेंट मैनर, और बहुत ही इंजॉय करोगे आप इसको। देखो एक होता है बैच मैनर बेटा और एक होता है कंटिन्यूअस मैनर। दोनों में डिफरेंस क्या है ये हम समझते हैं। batch culture और continues culture क्या होता है? ये कल्चर का मतलब है उगाना, ठीक, ध्यान से समझिए। जब मैंने बायोरिएक्टर में, हमने एक बायोरिएक्टर लिया, इस बायोरिएक्टर में मैंने क्या क्या भर दिया बच्चों, इस बायोरिएक्टर में मैंने न्यूट्रिएंट्स भर दिए, ठीक है, ऐसा ऐसा न्यूट्रिएंट बना लेती हूँ। इस बायोरिएक्टर में बेटा मैंने न्यूट्रिएंट भर दिए, इस बायोरिएक्टर में मैंने क्या भर दिया आपका बैक्टीरिया भर दिया रेड कलर से, इस बायोरिएक्टर में एक स्टिरर डाल दिया, सब कर दिया, टेंशन नहीं। अब एक बार में मैंने, ठीक है, बैक्टीरिया पूरा लिखूंगी, ये एक बार में मैंने सारी चीजें भर दी, भर दी कि नहीं भर दी, इसमें बार बार का टेंशन नहीं मांगता अपने को, ठीक है। अब होगा ये कि न्यूट्रिएंट बहुत ज्यादा था, ग्राफ बनाते हैं अपन लोग, ठीक है, ग्राफ बनाते हैं। आइए देखिए, हमने ये देखा कि ये है न्यूट्रिएंट, ठीक है, ये क्या है न्यूट्रिएंट, ठीक, ओके, और ये है आपका बैक्टीरियल ग्रोथ। अब हम बात करते हैं, या टाइम वर्सेस बनाते हैं, चलो ओके, टाइम है और ये ग्रोथ है, ठीक। चलो अब ग्राफ बनाते हैं, कैसा ग्राफ बनेगा। जब न्यूट्रिएंट, पहले क्या हुआ कि न्यूट्रिएंट बहुत ज्यादा था, बैक्टीरिया ने धीरे धीरे ग्रोथ करना शुरू किया, क्लियर है। पहले न्यूट्रिएंट बहुत ज्यादा था, बैक्टीरिया का नंबर बहुत कम था, एक से, ए, पहले मिनट में एक से दो ही बैक्टीरिया बन रहे थे, दूसरा मिनट बढ़ा तो दो से चार बन गए। तो पहले क्या हुआ, टाइम के साथ जैसे जैसे, पहले क्या था, धीरे धीरे ग्रोथ हो रही थी, धीरे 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 धीरे, ठीक है, बहुत स्लो ग्रोथ हो रही थी। पर जैसे ही बैक्टीरिया का नंबर, जैसे ही जैसे जैसे टाइम बढ़ता गया, बैक्टीरिया का नंबर क्या होता गया बच्चों, और ज्यादा होता गया। पढ़ा हम लोगों ने कि जैसे जैसे आप टाइम बढ़ाते जाएंगे नंबर ऑफ बैक्टीरिया इंक्रीज होता जाएगा। ए, ओहो, ये क्या हुआ, एक समय ऐसा आया कि बैक्टीरिया का नंबर भयंकर तेज हो गया, पहले बढ़ रहा था फिर अचानक से बहुत तेज हुआ, बहुत तेज हो गया, क्लियर है। पहले कम था, कम से अचानक से बढ़ना शुरू हो गया, ठीक है, पहले ग्रोथ बहुत कम थी फिर अचानक से बढ़ना शुरू हुई। ग्रोथ जो है एक समय पर इतनी आ गई कि अब कहना ही क्या। पर अब जो है न्यूट्रिएंट सारे खत्म होने लगे और अब बैक्टीरिया ने टॉक्सिन प्रोड्यूस करना शुरू किया, वो टॉक्सिन से अपने आप को ही मार ले रहा था, क्लियर है। और फिर बैक्टीरिया जो है वो कौन से फेज में आएगा, इसको और अच्छे से बनाती हूँ। बैक्टीरिया पहले इस, पहले धीरे धीरे, फिर ऐसा, और अब धीरे धीरे बैक्टीरिया इस शेप में आ जाएगा, क्लियर है, ओके। और हो सकता है डिक्लाइन में चले जाए। तो जब आपने एक्सपेरिमेंट शुरू किया, जब आपने बायोरिएक्टर में बैक्टीरिया को न्यूट्रिएंट में डाला, तो कौन से फेज में था बेटा, वो था लैग फेज में। कौन से फेज में, लैग फेज में, जहां वो धीरे धीरे जो है रेप्लिकेट कर रहा था। एक समय ऐसा आया जब उसका नंबर मैक्सिमम था और वो मैक्सिमम न्यूट्रिशन यूटिलाइज कर रहा था। ये है आपका लॉग फेज। लॉग को हम एक्सपोनेंशियल फेज भी कहते हैं, ठीक है, एक्सपोनेंशियल फेज। और ये वाला जो ग्राफ है ये तो दुनियादारी में सबको पता है, पर एक समय ऐसा आएगा जब आपके न्यूट्रिएंट खत्म होने लगेंगे और बैक्टीरिया आपके मरने लगेंगे। इसे हम कहते हैं स्टेशनरी फेज। क्या कहते हैं इसे हम? प्लेटू फेज या स्टेशनरी फेज कहते हैं, स्टेशनरी फेज। और ये है आपका किसका ग्राफ? batch culture का ग्राफ, ग्राफ जो हमेशा हमें सिग्मॉइड मिलता है। कैसा मिलता है? सिग्मॉइड। और किसी भी, जब भी हम किसी भी कल्चर की बात करते हैं ना, तो यही होता है। जैसे कि मान लो दही है, ठीक है, जिस दिन हमने दही में लैक्टोबैसिलस डाला तो लैक्टोबैसिलस अभी रेप्लिकेट हो रहा था, दूध में बहुत सारा लैक्टोज था, यूटिलाइज कर रहा था। एक समय ऐसा आया कि लैक्टोबैसिलस ने टाइम के साथ अपना, देखो टाइम बढ़ रहा है, इधर टाइम बढ़ रहा है और इधर ग्रोथ बढ़ रही है। एक टाइम ऐसा आएगा कि लैक्टोबैसिलस का नंबर मैक्सिमम होगा और वो दूध के मैक्सिमम लैक्टोज को यूटिलाइज कर चुका होगा। अगर अब लैक्टो, लैक्टोबैसिलस को अपना नंबर बढ़ाना है तो उसे नया लैक्टोज चाहिए, पर अब नया लैक्टोज तो है ही नहीं दूध में। तो अब क्या होगा कि अब वो या तो भूख से मर जाएगा, टॉक्सिन जो प्रोड्यूस करेगा उससे मर जाएगा, और अब आपका जो ग्राफ है वो स्टेशनरी फेज में आ जाएगा। इसे हम प्लेटू फेज या स्टेशनरी फेज कहते हैं। तो हमेशा जब भी हम बैक्टीरिया का ग्रोथ कर्व पढ़ते हैं, ध्यान से सुनना, और ये मतलब बहुत ही फिक्स चीज है, जब भी हम बैक्टीरिया का, बैक्टीरिया का ग्रोथ कर्व है मतलब सिग्मॉइड है, बैक्टीरिया का ग्रोथ कर्व हमेशा सिग्मॉइड ही आएगा अगर हम उसमें कोई नई चीज ऐड नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ये होता है batch culture, ठीक है। तो bioreactor में हम दो प्रकार से कल्चर कर सकते हैं, या तो सब चीज एक बार में भर दो तो ग्राफ ये मिलेगा। एक होता है continues culture, ठीक है। continues culture क्या होता है कि आपने, ध्यान सुनो, आपने एक वेसल ली, ठीक है, इसमें आपने दुनियादारी का सारा सामान भर दिया, ठीक है, आपने न्यूट्रिएंट भर दिया, ध्यान से देखो, आपने ये वेसल ली, आपने इसमें दुनियादारी का सारा सामान भर दिया बेटा, इसमें भर दिया न्यूट्रिएंट, ठीक है, इसमें आपने क्या भर दिया, आपके बैक्टीरिया, ठीक है, बैक्टीरिया भी डाल दो, कोई टेंशन नहीं है, बैक्टीरिया भी डाल दो, ऑक्सीजन भी डाल दो, सब डाल दो, ठीक है। उसके बाद आप इसमें एक स्टिरर डाल दो, क्योंकि जो है इसको घुमाते रहना ताकि मिक्सिंग होती रहे, ठीक। पर अगर आप इसमें नया नहीं ऐड करोगे तो batch culture. चलिए continues culture में क्या करना है कि एक बार में नहीं डालना है, हमने सब कुछ डाला, बैक्टीरिया डाला, न्यूट्रिएंट डाला, ऊपर से अपन ने स्टीरर घुमाया, स्टीरर मतलब जो चीज चीजों को घुमाती है, सब डाला, सब किया अपन ने। बस यहाँ पर आपको ये करना है कि जो आपका एग्जॉस्टेड कल्चर है, ध्यान से समझना, जो आपके डेड बैक्टीरिया है, इवन प्रोटीन, भैया ये जो बैक्टीरिया ये प्रोटीन बना, अरे यार दूसरे कलर से बनाती हूँ ना, ये जो बैक्टीरिया ये क्या बनाएगा आसपास, ये बनाएगा प्रोटीन भी, ठीक है, ये प्रोटीन भी बनाएगा, सेल के अंदर बना सकता है, सेल के बाहर, पर ज्यादातर सेल के बाहर ही बनता है। तो इसमें क्या क्या बाहर निकलेगा, प्रोटीन भी बाहर निकलेगा बच्चों, आपका बैक्टीरिया भी बाहर निकलेगा जो एग्जॉस्ट हो गया है, खत्म हो गया, मर गया है, और आपका गड़बड़ वाला न्यूट्रिएंट भी बाहर निकलेगा। तो पुराना वाला ओल्ड न्यूट्रिएंट, ओल्ड बैक्टीरिया स्वाहा, और आपका ओल्ड, ओल्ड मतलब ओल्ड नहीं, अब और आपका जो प्रोटीन बना है वो बाहर निकलेगा। साथ ही साथ आप यहां से नया क्या ऐड करते जाओगे, आप यहां से न्यू बैक्टीरिया, न्यू न्यूट्रिएंट्स ऐड करते जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमेशा ग्रोथ कर्व कैसा मिलेगा, हमेशा ऐसा ही मिलता रहेगा, बढ़ता ही जाएगा, ठीक है। ये कभी भी नीचे नहीं आएगा क्योंकि कभी कल्चर एग्जॉस्ट ही नहीं हो रहा है, आपका जो बैक्टीरिया वो कभी मर ही नहीं रहा है। तो बस उसको खाना खिलाते जाइए, खिलाते जाइए, खिलाते जाइए, खिलाते जाइए, पुराना वाला निकालते जाइए, निकालते जाइए, और आपका कर्व कभी भी नीचे नहीं आएगा क्योंकि पुराना वाला बैक्टीरिया अब इस कल्चर में है ही नहीं, आपने सब कुछ नया बना लिया है। ये हुआ आपका batch culture और ये हुआ आपका continues culture. क्लियर हुई इतनी बात, ठीक है। तो इस तरीके से हम काम करते हैं। अब ये दोनों प्रोसेस हम अप्लाई करते हैं। बहुत सारे लोग जो है आ, कोई batch culture अप्लाई करता है, कोई आपका दैट continous culture इस्तेमाल करता है, कोई टेंशन नहीं। कहाँ है, कहाँ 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 कहाँ, ओके, मैं ये देख रही थी कि ओके सो ये देखिए, तो batch fermentation जो होता है वो जनरली कैसा होता है, क्लोज सिस्टम होता है, जबकि continues culture होता है ओपन सिस्टम, क्योंकि बैच में हमको कुछ ऐड नहीं करना तो क्लोज सिस्टम। batch fermentation में अगर आप देखें, ठीक है भैया जी, बैक्टीरिया से हमें कुछ चीज बनवानी है तो बैक्टीरिया यूटिलाइज अगर कोई चीज करता है तो ये प्रोसेस फर्मेंटेशन कहलाती है। ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए। Batch fermentation conditions are set up and don't change from outside once the fermentation start. No nutrient are added, ये हमने पढ़ लिया। The process stop when the sufficient product has been formed, ठीक है। तो देखो ये हमने पूरा बंद कर दिया, स्टीरर है जिससे घूमेगा। और भैया सुनो मेरी बात, पीएच को भी बैलेंस करने के लिए हमारे पास जो है मेजरिंग चीजें होनी चाहिए और टेम्परेचर को भी बैलेंस करने के लिए होनी चाहिए, ठीक है। और इसमें कोई भी चीज आप बाहर से ऐड नहीं करोगे। batch fermentation जो होता है, एक बार हमने कोई प्रोडक्ट बना लिया, ठीक है, जब वो बन गया उसके बाद हम जो है सेटअप हटाते हैं और अपना प्रोडक्ट आइसोलेट कर लेते हैं, और जो भी आइसोलेट करो फिर उसको प्यूरिफाई करो, पैक करो, बकवास चीजों को फेंक दो और फर्मेंटर को क्लीन कर लो और नया बैच शुरू कर दो। क्लियर है? कंटिन्यूअस फर्मेंटेशन में क्या होता है, continous culture system में क्या होता है कि यहाँ से मीडियम आता रहता है, ठीक है, ओहो हो हो, ठीक है, यहाँ से मीडियम आता रहेगा, ठीक है, और यहाँ पर आपका जो है क्या है, कल्चर है, ठीक। और एक और चीज अभी मैं बताऊंगी, टेंशन नहीं लेना। उसके बाद यहाँ से जो है बकवास चीजें बाहर जाती रहेंगी। कंटिन्यूअस मेथड जो होता है, this is in this used medium is drained out from the outside, ठीक है, जो यूज कर लिया है उसको एक साइड से बाहर निकालोगे, फ्रेश मीडियम को कंटिन्यूअसली ऐड करते जाओगे। फ्रेश मीडियम को ऐड करने से क्या होगा बच्चों, नंबर ऑफ सेल, जो नई नई सेल्स आएंगी, नया नया न्यूट्रिएंट यूज होगा, ज्यादा प्रोटीन बनेगा, ठीक है। फिजियोलॉजिकली ये मोस्ट एक्टिव होता है, बहुत अच्छा होता है और इसमें कभी भी स्टेशनरी फेज नहीं आता। This type of culture method produces a larger biomass leading to the higher yields of desired product. Continuous process चल रहा है इसलिए हमें हमारे प्रोडक्ट जो है वो ज्यादा अमाउंट में मिलेगा। उसमें क्या होता है, एक बार निकालो फिर उसे साफ करो फिर प्रोसेस शुरू करो बैच में।
Continuous culture involve the continuous long term operation, लंबे समय तक चलता है, during which the nutrient medium is added as fast as it use. जितना जल्दी न्यूट्रिएंट मीडियम बैक्टीरिया से यूटिलाइज हो रहा है उतना ही जल्दी ऐड भी करना पड़ता है, और जो बाहर निकला उसे हम हार्वेस्ट करेंगे, ठीक है। ये है आपका कंटिन्यूअसली बैच डाला और उधर से बाहर निकाला, क्या यूज वाला बाहर निकाला, नया वाला वो किया। चलिए ये हो गया क्लियर आपको। चलिए अब हम बात करते हैं कि फर्मेंटर कितने प्रकार के होते हैं, और इसके लिए मुझे थोड़ा सा एनसीईआरटी वाला पार्ट देखना पड़ेगा। आई, मैं एनसीईआरटी चाहती हूँ। ओके नाउ अब मैं आपको बताती हूँ कि हमारे पास कितने प्रकार के फर्मेंटर होते हैं, मतलब कितने प्रकार के बायोरिएक्टर होते हैं, और मैं इसी इमेज से आपको क्लियर करूंगी, ठीक है। हमें ये समझ में आ गया कि बायोरिएक्टर को जब भी हम कोई भी चीज, कोई भी प्रोडक्ट बनाना है, कोई भी जीन बनाना है, तो या तो आपका डिजायर जीन, ध्यान समझो, या तो आपका डिजायर जीन सेल के अंदर प्रोटीन बना रहा हो, ठीक है, या तो आपका डिजायर जीन सेल के अंदर प्रोटीन बना रहा हो, या तो आपका डिजायर जीन, ध्यान से सुनेंगे मेरी बात क्या बोल रही हूं मैं, या तो आपका डिजायर जीन सेल के बाहर प्रोटीन बना रहा हो। दोनों पॉसिबिलिटी है, ज्यादातर पॉसिबिलिटी ये होती है, ठीक है। अब हमारे पास दो प्रकार के बायोरिएक्टर होते हैं, ठीक है, ये डायग्राम मैं यहीं से एक्सप्लेन करूंगी। सो, हमारे पास दो प्रकार के बायोरिएक्टर होते हैं बच्चों। पहला बायोरिएक्टर जो है वो है simple stirred bioreactor, simple stirred tank bioreactor. दूसरा होता है sparged tank bioreactor. Simple stirred tank bioreactor में क्या होता है कि हम ऐसे तो पहले एक रॉड जाती है, ठीक है, रॉड जाती है। रॉड क्यों जानी है? क्योंकि हम बैक्टीरिया और कल्चर और एयर को मिक्स करना है। एयर कहां से आ रही है? इधर से आ रही है, देखो नीचे से एयर जा रही है। एयर क्यों चाहिए? क्योंकि हम इसमें क्या कर रहे हैं, एरोबिक फर्मेंटेशन कर रहे हैं, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे स्टेराइल एयर जाती रहनी चाहिए और एयर से भी मिक्सिंग होती है। और अगर आप देखें ये जो डंडी आपको दिखाई दे रही है, ये देखो ये डंडी आपको दिखाई दे रही है, ये डंडी आपको दिखाई दे रही है, ठीक है, ये है, समझ में आए। और इस डंडी, ये डंडी है और इस डंडी में आपको क्या दिखाई दे रहा है, फ्लैट बेडेड इंपेलर। इंपेलर क्या होते हैं? इंपेलर पंखी है, तो पंखी ऐसे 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 घूमती जाती है और इस पंखी में जुड़े होते हैं। अच्छा ध्यान सुनो, ओह रुको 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 रुको, ठीक है, ये देखो, ये देखो, ये सेंटर पर है फ्लैट ब्लेडेड इंपेलर, ठीक है, ये इंपेलर है, ओके ओके, ये है इंपेलर। ये इंपेलर से क्या जुड़े हुए हैं? फोम ब्रेकर, क्योंकि जब कोई चीज मिक्स होती है, इवन बैक्टीरियल कल्चर को मिक्स करोगे ना तो बहुत फोम जनरेट होती है। तो ये जो पंखियां आपको दिखाई दे रही हैं, फ्लैट ब्लेडेड इंपेलर, मतलब ये है कि एक डंडी है जिसमें फ्लैट ब्लेड जुड़ी हुई है, और ये जो होते हैं मतलब आपके इंपेलर के डंडियों के जो ब्लेड के किनारों पर, ये होते हैं फोम ब्रेकर। फोम ब्रेकर क्या होता है कि जब बहुत झाग प्रोड्यूस होती है ना तो उसको ये हटाते हैं, मतलब हटाते, झाग नहीं होने देते, क्लियर।
और यहाँ से आप स्टेराइल एयर को पार, पास करते जाएंगे और यहाँ पर आपको पीएच और टेम्परेचर बैलेंस करने के लिए कुछ थर्मामीटर्स लगाने पड़ेंगे। तो ये देखिए पीएच बैलेंस करने के लिए है, ये टेम्परेचर बैलेंस करने के लिए, और ये है स्टीम। स्टीम भी जानी जरूरी, कहीं बैक्टीरियल कल्चर खराब ना हो जाए। सो ये होता है आपका simple stirred tank. क्या किया आपने इसमें? कुछ नहीं किया। इसमें आपने क्या किया कि एक रॉड डाली, रॉड में ब्लेड होने चाहिए, ब्लेड डिस्क ब्लेड में होता है फोम ब्रेकर जो कि फोम को ब्रेक करता है। ऊपर से आप एक टेम्परेचर बैलेंस करने के लिए कुछ डाल दो और एक पीएच बैलेंस करने के लिए डाल दो, ठीक है। पर इसका जो शेप होता है देखो नीचे से, ये बनाने के लिए आ सकता है आपके एग्जाम में, ये इस टाइप का होता है। जबकि स्पार्ज टैंक को देखोगे ना तो ये फ्लैट होता है। इसको देखो ये कैसा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है, जबकि स्पार्ज टैंक आपको कैसा दिख रहा है, फ्लैट दिख रहा है। क्लियर है? ठीक है। स्टेराइल एयर इधर से जाती रहेगी। क्या क्या होना चाहिए इसमें बोलेंगे मेरे साथ, एक तो कर्व होना चाहिए सरफेस, दूसरा इसमें क्या होना चाहिए, एक पीएच टेम्परेचर, पीएच पीएच को मेजर करने के लिए होना चाहिए, एक होना चाहिए टेम्परेचर को मेजर करने के लिए। सीधे से एक जो है रॉड जाएगी, रॉड में पंखियां होंगी, पंखियां is called as impeller, impeller घूमेगा तो क्या होगा भैया, फोम ब्रेक होगा। क्लियर है, समझ में आ गई बात। दूसरा बायोरिएक्टर क्या होता है आपका, स्पार्ज टैंक। स्पार्ज टैंक में क्या होती है कि सीधे से एक रॉड जाती है, रॉड का शेप कुछ इस तरीके का होता है, ठीक है। ये भी मिक्सिंग में हेल्प करती है, पर मिक्सिंग में मेन हेल्प करता है ये स्पार्जर। ये देखो यहाँ ये स्पार्जर होता है, स्पार्जर में छोटे छोटे छेद होते हैं। ये स्पार्जर जो होता है ये एयर को जो है भर्र, ठीक है, एयर के बुलबुले छोड़ता है, बुलबुले। जब बुलबुले छोड़ता है तो आपकी जो चीजें हैं वो मिक्स होती हैं। जब बुलबुले छोड़ोगे और चीजें मिक्स होंगी तो ये जो आपका कल्चर है ये ऐसा ऐसा होगा, ऐसा ऐसा होगा कि नहीं होगा, बोलो, ऐसा ऐसा होगा। और ये जो फोल्ड्स आपको दिखाई देते हैं, ध्यान से समझना, ये जो फोल्ड्स आपको दिखाई देते हैं यहाँ पर आपकी ऑक्सीजन या गैस ट्रैप हो जाती है जो वापस से मीडियम में चली जाती है। स्पार्ज टैंक जो बायोरिएक्टर होता है ये भी सिंपल ही है, इसमें क्या टेंशन है। इस बायोरिएक्टर में आप क्या देख रहे हो बच्चों, इस बायोरिएक्टर में आप बेस में क्या देखते हो, यहाँ पर आपको एक स्पार्जर लगा होता है। स्पार्जर से क्या होती है, ब्रrr से ऐसी जो है मीडियम में एयर जाती है। जैसी एयर जाएगी सारी चीजें मिक्स हो जाएंगी। जब एयर जाएगी तो यहाँ पे एक वेव बनेगी, वेव में क्या होता है, ऐसे धसाव होते हैं जिसमें एयर ट्रैप हो जाती है और वापस से मीडियम में आ जाती है। साथ ही साथ इस एयर में क्या होता है, बुलबुले होते हैं, जिससे सरफेस, जिसे एयर जो है बुलबुले होने की वजह से जो मिक्सिंग है वो और प्रॉपर होती है। क्लियर है? तो यहाँ पे क्या देखो, ये जो आपको उभार धरा धसाव दिख रहे हैं, ये जो आपके सरफेस, ये क्या होते हैं, ऐसे उधार, ऐसे उभार धसाव हुआ, उभार धसाव, ये आपके एयर को ट्रैप कर लेते हैं और फिर वापस से मीडियम में भेज देते हैं। ठीक है, ये है आपका गैस इंट्रेनमेंट। गैस इंट्रेनमेंट का मतलब ही यही होता है कि गैस को पकड़ लेना। ठीक है, उसके बाद बबल क्या होते हैं, ऑक्सीजन बबल जो होते हैं सरफेस एरिया बढ़ा देते हैं। सरफेस एरिया को तू उधर जा, तू उधर जा, तू उधर जा, तो मिक्स, ये तू उधर जा, तू उधर जा, तू उधर जा, इस तरीके से मिक्सिंग बढ़ जाती है। तो स्पार्ज टैंक बायोरिएक्टर की वर्किंग ऐसे होती है और आपकी ये वाले की ऐसे होती है। क्लियर है? ठीक है, तो ये है आपका फ्लैट बेडेड इंपेलर, ये डंडी और डंडी में लगी है पंखी, पंखियां हैं फोम ब्रेकर। ठीक है, क्लियर हो गई इतनी बात? डन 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 डन। चलिए।
ओके, चलिए स्टीर टैंक मैं पहले मैं अपने नोट्स बना दूं आपको। ये हो गया बायोरिएक्टर। चलो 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 मैं अब स्टार्टिंग से बताती हूँ। ओके, ये है आपका स्टीर टैंक, ठीक है, स्टीर टैंक है ये। स्टीर टैंक में आप क्या देख रहे हो, स्टीर टैंक में आप देख रहे हो कि ये लगा है, ये रॉड लगी है, ठीक है, रॉड में ये लगे हैं आपके पेडल स्टीरर जो घूमते हैं, और यहीं पे साइड में फोम ब्रेकर जो फोम ब्रेक करता है। क्लियर है इतनी बात? आगे बढ़े, चलो कहाँ पे थे यार अपन, ये वाला कहानी हो गया क्या, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं, देखो मीडियम डाला हमने, न्यूट्रिएंट एनर्जी डाल दिया, हाँ मैम, फर्मेंटेशन बैच और कंटिन्यूस कुछ भी हो सकता है, क्लियर। उसके बाद हमें इसमें क्या डालनी, एयर भी डालनी है, जिसे हम क्या कहते हैं ऑक्सीजन डालनी है, क्योंकि हम एयर के बाद एयर की हेल्प से मतलब हम खुला हुआ फर्मेंटेशन कर रहे हैं। उसके बाद मॉनिटरिंग के लिए हमें टेम्परेचर और पीएच दोनों को बैलेंस करने के लिए चीजें चाहिए। एक बार जब चीजें फर्मेंट हो गई, बन गई, तो उसे सेपरेशन करेंगे, downstream processing करेंगे, वो मैं आपको पढ़ाऊंगी, ठीक है। चलिए देखते हैं। एक बार आपकी इनिशियल इन्वेस्टिगेशन हो गई, ध्यान से सुनना मेरे बात, अगर एक बार आपकी इनिशियल इन्वेस्टिगेशन हो गई तो आपको क्या करना है, आगे प्रोसेस करनी है। तो एक बार इनिशियल इन्वेस्टिगेशन हो जाए, आप लैब में उसको करके देख लो, उसके बाद उसे हम, अच्छा लैब के लिए भी छोटे छोटे फर्मेंटर्स आते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर हम इसे इंडस्ट्रीज में लेके जाएंगे, क्लियर है। So fermenter is a tank और वेसल जहां पर प्रोसेसर प्रोसेस की जाती है। तो बेटा ये क्या है ना, ये आपका इम्पेलर है, ठीक है, ये क्या होता है आपका इम्पेलर। इसमें आपका फोम ब्रेकर नहीं लगा है, पर आपने देखा कि यहाँ पे एक्स शेप का एक फोम ब्रेकर लगा होता है जो, जो कि झाग उगने नहीं देता, क्लियर। फर्मेंटर जो होते हैं, जो कि आप production of the host cell in the nutrient at the large scale, fermenter क्या होते हैं, ये ये बायोरिएक्टर ही है, बस जो है आप लैब में छोटे फर्मेंटर यूज करते हो, ठीक है, ओके। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, या तो जो मतलब क्या लिखा हुआ है, the fermenter also known as bioreactor are the chamber in which micro organism जो है उगाए जाते हैं। For the production of desired product in large quantity, bioreactor जो होते हैं बहुत लार्जर वॉल्यूम में हजार हजार लीटर तक की, इससे भी ज्यादा हो सकते हैं, ठीक है। Bioreactor provides the optimal condition. क्या है बायोरिएक्टर में ही हम क्यों उगाते हैं, घर पे पतीले पे क्यों नहीं उगा लेते, कढ़ाई में क्यों नहीं उगा लेते? क्योंकि बायोरिएक्टर जो होता है ये वो एक ऑप्टिमम कंडीशन देता है, समझ रहे हो बात को। बायोरिएक्टर करता क्या है, बायोरिएक्टर ऑप्टिमम कंडीशन देता है ताकि हम डिजायर प्रोडक्ट को अच्छी क्वालिटी में जो है ऑप्टिमम ग्रोथ कंडीशन के साथ एक्वायर कर सके, मतलब वो बेसिकली वो कंडीशन प्रोवाइड करता है। Now look at this, look at this, ये है आपका इंपेलर, ये जो ब्लेड ब्लेड दिख रहा है यहाँ पर एक फोम ब्रेकर लगा होना चाहिए, ठीक है। फर्मेंटर की डिजाइन देखते हैं। मोस्ट कॉमनली जो फर्मेंटर हम यूज करते हैं वो होता है स्टीयरिंग टाइप का, ये stir type fermenter. Stir type के फर्मेंटर में क्या होता है, सिलेंड्रिकल एक क्या होता है आपका वेसल होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, आपकी इंपेलर लगे होते हैं ब्लेड वाले जो मिक्स करते हैं, ऊपर एक फोम ब्रेकर लगा होता है जो कि फोम ब्रेक करता है, नीचे से आप स्टेराइल एयर देते जाते हैं ताकि मिक्सिंग अच्छे से होती जाए, ठीक है। देखो एयर दे ही रहे हो ताकि मिक्सिंग अच्छे से होते जाए, और साथ में एक पीएच बैलेंस करने के लिए हमने लगाना है और एक टेम्परेचर बैलेंस करने के लिए, ठीक है।
अब देखते हैं alternatively air can be bubbled through the reactor. Sterile air घुसा रहे हैं आप यहाँ पे, देखो स्टेराइल एयर, ताकि जब ब्रrr से हवा जाए तो एयर बबल जब करेंगे तो एयर जो है मीडियम मिक्स होगा। जब से आप किसी चीज को फूकते हैं तो चीजें मिक्स हो जाती है कि नहीं हो जाती है? तो यहाँ पर भी बायोरिएक्टर में आप क्या करते हो, बबल करते हो ताकि चीजें मिक्स हो। बायोरिएक्टर के पास होता है एक एजिटेटर सिस्टम। एजिटेटर सिस्टम का मतलब मिक्सिंग सिस्टम, ठीक है। एक होता है ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम जिससे ऑक्सीजन डिलीवर करते हैं, और एक होता है फोम कंट्रोल सिस्टम, ठीक है, जिससे फोम ब्रेक होता है, ऊपर एक्स टाइप का लगा हुआ है, this is the foam breaker system, ठीक है, ये फोम ब्रेकर सिस्टम, ठीक है। एक होता है टेम्परेचर कंट्रोल सिस्टम होता है, देखो वो लेगा ना घड़ी, और एक होता है पीएच कंट्रोल सिस्टम, ठीक है, और एक होता है सैम्पलिंग पोर्ट जहां से आप अपना सैंपल दोगे, ठीक है, समझ में आ गई बात। और साथ ही साथ आप कंटिन्यूअसली सैंपल विड्रॉल के लिए भी एक ओपनिंग रखोगे क्योंकि आप continuous culture use कर रहे हो। Processes in which fermenter are referred to as fermentation, जिसमें फर्मेंटेशन होती है उसे हम फर्मेंट, फर्मेंटर कहते हैं। क्लियर है। And operation must be carried out under sterile condition, ठीक है, स्टेराइल होना चाहिए, बढ़िया होना चाहिए, नहीं तो आपका क्या होगा बच्चों, नहीं तो आपका प्रोडक्ट खराब हो जाएगा। क्लियर है। batch fermentation, continuous fermentation ये हो गया था, दो प्रकार के होते हैं। एक बार किसी भी मेथड से आपने फर्मेंटेशन कर लिया, चाहे batch culture से, कल्चर से, चाहे आप continuous culture से, तो आपको डिजायर प्रोटीन मिल जाएगा और अब उसे जो है प्यूरिफाई करना है। अगर सेल के अंदर है आपका प्रोटीन तो भी आप निकाल के उसे प्यूरिफाई कर सकते हैं, अगर सेल के बाहर है तो भी निकाल के प्यूरिफाई कर सकते हैं। जब तक आपने, ध्यान से सुनना, मतलब पूरा फर्मेंटेशन होने से लेकर प्रोडक्ट बाहर निकालने तक की कहानी को हम बायोसिंथेटिक स्टेज कहते हैं। क्लियर? प्रोडक्ट बनने से लेकर बाहर निकालने तक की कहानी को हम बायोसिंथेटिक स्टेज कहते हैं। इसमें क्या होता है, आपने देखा कि क्या क्या किया हमने, उसमें डाला, फर्मेंट किया, मिक्स किया, सारी चीजें, ठीक है। उसके बाद जब आपका प्रोडक्ट बन गया है तो अब उसको क्या करना है अपने को, पहले उसको प्यूरिफाई करना है, ठीक है, फिर उसको जो है पैक करना है, बहुत सारी प्रोसेस उसके बाद करनी है। तो आपका पूरा जो ऊपर प्रोसेस चल रहा था बायोसिंथेटिक स्टेज, इसको हम upstream processing कहते हैं बच्चों। इसको हम क्या कहते हैं, upstream processing. तो पूरा बनाने तक की कहानी को हम कहते हैं upstream processing, और उसके बाद जो होता है निकालना, प्यूरिफाई करना, ठीक ठाक करना, पैक करना, मार्केट करना, वो होती है downstream processing, ठीक है। सबसे पहले जब हम downstream processing कर रहे हैं, मतलब हमने सब कुछ बना लिया है, अब हम क्या करेंगे, और अपस्ट्रीमिंग हो गई, बायोसिंथेटिक पाथवे खत्म। अब आई बात ये, एक बार जब फर्मेंटर में चीजें बन गई हैं तो हम ये मानते हैं कि जो बैक्टीरियल सेल है उसने प्रोटीन बना बना के बाहर लिक्विड मीडियम में भेज रखा है, तो हमें क्या करना है, बैक्टीरिया के डेड बॉडीज को अलग करना है और उस लिक्विड को अलग करना है जिसमें प्रोटीन बना हुआ है। तो सबसे पहले आपको करना है सेपरेशन। सेपरेशन आप कैसे करेंगे, बाय the filtration, ठीक है, या सेंट्रीफ्यूगेशन, ठीक है।
तो सबसे पहले आपको कंटेंट को सेपरेट करना है, मतलब लिक्विड जिसमें प्रोटीन बना हुआ उसको अलग कर लो, ठीक है। हम ये मानते हैं कि जो लिक्विड बना हुआ है उसमें बना हुआ है आपका प्रोटीन वगैरह है, और जो सेल है, देखो लिक्विड में content the desire protein in the solution, और हो सकता है कि जो डिजायर प्रोटीन है वो आपका सेल के अंदर हो, क्लियर है, ठीक है। अब downstream processing में हम जो है क्या करते हैं, सेपरेट करते हैं। मुझे जो डिजायर प्रोटीन चाहिए आ जा आ जा, फिर तुझे प्यूरिफाई करेंगे, फिर तुझे पैक करेंगे। कैसे सेपरेट करना है, कैसे प्यूरिफाई करना है, कैसे पैक करना है, ये नहीं जानना है आपको। आपको मेरे लल्ला, मेरी संतानों, सिर्फ और सिर्फ इतना जानना है, देखो ध्यान से, आपको सिर्फ और सिर्फ कितना जानना है, आपको बेटा जी सिर्फ और सिर्फ इतना जानना है कि आपने पूरा बायोसिंथेटिक प्रोसेस में क्या किया, आपने बायोसिंथेटिक सिंथेटिक प्रोसेस में चीजों को बनाया, ठीक है, चीजों को बना दिया, डन हो गई चीजें जो है अब पैक होंगी, सेपरेट होंगी, प्यूरिफाई होंगी, ये होती है Downstream processing. अपस्ट्रीम प्रोसेस सब बनाओ, डाउनस्ट्रीम में सब कुछ प्रोसेस करो, मतलब ठीक ठाक करो उसको। Okay, range of biochemical separation purification technique available हैं, जैसे कि ड्राइंग हो गया, क्रोमेटोग्राफी हो गया, डिस्टिलेशन हो गया, बहुत सारी चीजें, ठीक है। Indication of importance of downstream process employed की गई लिली के द्वारा, इली लिली, जो कि ह्यूमन इंसुलिन प्लांट पे काम कर रही थी, इली लिली, ठीक है, ओके। आफ्टर प्यूरिफिकेशन, एक बार आपने प्यूरिफिकेशन कर दिया, ठीक है, Downstream processing यही होती है, अगर एक बार आपने प्यूरिफिकेशन कर दिया तो अब उसको क्या करो, प्रिजर्व करके रखो ना, नहीं तो खराब हो जाएगा। प्रिजर्व करने के बाद उसको आपको ट्रायल में भेजना पड़ेगा, ठीक है, ट्रायल में भेजो, ह्यूमन ट्रायल भेजो, जानवरों का ट्रायल भेजो, देखो तो कि जो आपने बनाया वो सही साथ काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। उसके, उसकी जो है हर प्रोडक्ट की क्वालिटी कंट्रोल होनी बहुत जरूरी है। क्वालिटी कंट्रोल चेकिंग मतलब जो हमने बनाया प्रोडक्ट वो सही है या नहीं है। The downstream processing and quality control testing vary from the product to product. जो भी डाउन, Downstream processing का मतलब होता है सेपरेशन, ठीक है, प्यूरिफिकेशन, ठीक है, एंड प्रिजर्वेशन। क्लियर है, this is the downstream process, processing, ठीक है। क्या क्या है बेटा, separation, purification, preservation. Clear, this is the downstream processing. Clear है इतनी बात। और उसके बाद आपने बना लिया, अब उसका क्वालिटी कंट्रोल करो कि जो तुमने डाउनस्ट्रीम अपस्ट्रीम करके सब बनाया ठीक ठाक है या नहीं। उसके बाद उसे क्लिनिकल ट्रायल में भेजो। क्लियर है इतनी बात, डन डन डन, ठीक है। बस ये हो गई आपकी Downstream processing. और एक डायग्राम बना था वो मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। अब आपने क्या करना है, आपका प्रोडक्ट बन गया है, उसको फिल्टर करो, सेपरेशन करो उसका, ठीक है। मुझे लिक्विड में मेरा प्रोटीन है, उसको फिल्टर करके अलग करूंगी मैं। लिक्विड जो है, लिक्विड में अगर आपका प्रोटीन है तो भी ठीक है, अगर सेल के अंदर प्रोटीन है तो भी ठीक है। अगर सेल के अंदर प्रोटीन है तो उसे तोड़कर हमें बाहर निकालना पड़ेगा, लिक्विड का है तो हम फिल्टर से निकाल सकते हैं। उसके बाद हमने अपना डिजायर प्रोटीन निकाला, उसको आप प्यूरिफाई करो क्योंकि गंदगी हो सकती है। प्यूरिफाई करने के बाद उसे आप प्रिजर्व करो, ठीक है, उसे स्टोर करो और उसका डिस्ट्रीब्यूशन करो, ये होती है Downstream processing. क्लियर हो गई इतनी बात, ठीक है, दैट्स इट। तो आज हम लोगों ने फर्मेंटेशन सीख लिया, bioreactor सीख लिया और सब कुछ बनने के बाद उसे क्या क्या किया जाता है, मतलब कैसे पैक किया जाता है, कैसे क्या कहानी की जाती है, समझे। बैक्टीरियल कल्चर दो प्रकार के थे, बैच और कंटिन्यूअस। बायोरिएक्टर दो प्रकार के पढ़े हमने, continuous stirred, stirred tank bioreactor और आपका sparged tank bioreactor. The cell can be also multiplied in continuous culture system where it is used in a medium. तो ये बात आपको क्लियर हो गई होगी आई थिंक, ठीक है, ये वाला एनसीईआरटी पार्ट क्लियर हो गया होगा, क्लियर है। सब चीज मैंने वही लिखा है जो आपके एनसीईआरटी में लिखा है, कोई भी चीज मैंने अलग नहीं लिखी, ठीक है, दैट्स इट, ठीक है। सो आज हम लोगों ने सीखा बच्चों किसके बारे में बच्चों, so this is the second last lecture of the bio, क्योंकि एक्चुअली यही लास्ट लेक्चर है, पर मैंने लास्ट लेक्चर पीसीआर को, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन को बनाया है। मैंने आज आपको पढ़ाया कि आपको अगर कोई डिजायर प्रोटीन चाहिए तो उसको लार्ज स्केल प्रोडक्शन में आप कैसे करोगे। हम पहले लैब में उसको ट्राई करते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद हम उसको इंडस्ट्रीज में ले जाते हैं। इंडस्ट्रीज के लिए हमें बड़े वेसल्स चाहिए जिसे हम bioreactors कहते हैं। दो पढ़े हमने, एक स्टर टैंक और एक स्पार्ज्ड, ठीक है। फिर हमने, मैंने आपको बताया कि हम दो तरीके से फर्मेंटेशन करते हैं, कंटिन्यूस या बैच, ठीक है, ज्यादातर कंटिन्यूस यूज होता है। जब हमने सब बना लिया तो उसका Downstream processing करेंगे, कैसे करेंगे, प्योरिफिकेशन कैसे करेंगे नहीं जानना, होता ही ये पत, पता होना चाहिए। तो आज हमने सेकंड लास्ट लेक्चर, ये लास्ट लेक्चर इस चैप्टर का अटेंड किया। मैं उम्मीद कर रही हूँ कि इस चैप्टर मेरे तो गले ही बैठ गए पढ़ा पढ़ा के। उम्मीद कर रही हूँ कि पढ़ने में आपको भयंकर मजा आया होगा। इस चैप्टर में बहुत अच्छी अच्छी चीजें हमने सीखी। नेक्स्ट क्लास में पीसीआर के बारे में बात करेंगे। अगर आप ऐसे ही मेरे प्यारे लेक्चर्स चाहते हैं तो आप class 12 पे जाओ, मेरी फोटो पे क्लिक करो, ये चैप्टर की प्लेलिस्ट है, हर चैप्टर में प्यारे प्यारे वीडियोस बनाए हैं। यूट्यूब में इतनी मेहनत तो सारे ही करते हैं यार, बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स हैं यार, मैं उनसे बहुत सारे लोगों से इंस्पिरेशन लेती हूँ, मैं बहुत बढ़िया टीचर्स हैं, पर मैं बहुत मेहनत करती हूँ और उम्मीद कर रही हूँ कि आपको मेरे लेक्चर बहुत अच्छे लगते होंगे। ज्ञान बांटने से बढ़ता है तो लोगों को बताइए, शिप्रा मैम पढ़ा लेती है यार, ठीक है। See you in the next amazing session, तब तक थैंक यू सो मच मेरे प्यारे बच्चों, बाय बाय।